जैश्री महाकाल, जैश्री महाकाल दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल डॉक्टर ओम्चो में बहुत-बहुत स्वागत है, आभार है और बहुत-बहुत शुक्रे आप सभी का इतना प्यार देने के लिए आप सभी को निशुल जोतिश परामर्स प्राप्त करने वाला एक मातर चैनल जो आपको निशुल जोतिश परामर्स प्राप्त करवाता है, वो है डॉक्टर ओम्चो तो कोई भी परेशानी का हल यदी चाहते हैं, तो प्लीज आप मुझसे सीधे जुड़ सकते हैं फेश्बुक पर जुड़ हैं, ट्विटर पर जुड़ हैं, मुझे फोन भी लगा सकते हैं और बात कर सकते हैं हम कोई भी किसी भी प्रकार से कोई चार्ज नहीं लेते हैं, बिल्कुल टॉल फ्री हैं दोस्तो हम एक निवेदन करना चाहते हैं कि यदि चैनल से जब भी तक आप नहीं जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और चैनल से जुड़े जागेगा हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आने वाले जो सो दिन हैं तीन माही आपकी कैसी रहेगे उसमें क्या खास है और क्या विसेश चीज़े आपके साथ हो सकती है आने वाले तीन माही आपके लिए बहुत अच्छा क्योंकि हम सकारत्मक जोतिश में विश्वास रखते है उनी के आधार पर आपको जो भी हमारा सूर्य लगने से देखते हैं और उस आधार पर हम बताते हैं देखे दोस्तों तीन माही जो है वो आपके लिए बहुत अच्छा समय इस वर्स का जो मैं कहता आता हूं वो आने वाला है और इस वर्स का बहुत अच्छा समय आपका इन अभी विशेशता हाशिल हो सकती जैसे तारीक 15 हो 20 हो और महिने की सुरुवात के तीन दिन एक से तीन तारीक तक यह जो स्टार्ट अप है यह आपके लिए बहुत अच्छा आर्थिक तोर पर होगा और वैसे भी कोई बड़ी आर्थिक लाप तो मुझे पूरी मैं आपको हमेशा कहता ही हूँ और इस बार भी मैं बताना चाता हूँ कि बड़ा आर्थिक लाप होने की समाहोना है प्लीज दोस्तो धोका धड़ी साब बचें कहीं भी पैसे इंवेस्टमेंट करने के लिए आप जो फ्रोट कोल्स आती हैं धोका धड़ी होती है उन चीजों से आप साउधान रहे क्योंकि इसकी आसंका है आपकी राशी के लिए या किसी भी राशी के लिए बहुत ज़ाद के लिए थोड़ा परेशान आपको कर सकती है तो प्लीज शक का होना जीवन में बहुत ज़ादा घातक है इसका दवाई कहीं भी नहीं मिलती है तो शक मत पालिएगा इससे दूरी बना के रखे तो आपको फाइदा होगा मान सम्मान प्रतिष्टा धनलाब आर्थी कुन्यत कि मित्रों से मिलन कहीं गुमने फिरने जा सकते हैं और ओचक मित्र मिलन हो सकता है और जो में जो मुख्य बात है जो मैं हमेशा आपको कहता हूँ और हमेशा से समझाते आया हूँ कि प्लीज दोस्तों वहान धीरे चलाए क्योंकि वहान दुरगटना है आज कि इस दोर में बहुत ज़रूब पहले गढ्णा होती थी पैदल यातरी की अब गढ्णा होती हवाईजाच चलने वाले की गाड़ी पर चलने वाले की तो उन गढ्णाओं के आधार को भी आपको सहीं करना होगा तो दोस्तों मैं बस सामान जोतिशी आप से शेयर कर रहा हूँ क्योंकि विशेज जोतिशी दीव कुछ बाते बताते हैं तो बहुत से लोगों को मन में बहुत से वहम शक पैदा हो जाते हैं इसलिए ये जो शिरी महा काल जै हिन जै भारत